हालो नमस्कार दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आप सब का स्वागत है तो आज के वीडियो में हम आज ही लॉंच हुए नोकिया 2.2 मुबाइल फोन का के बारे में कुछ स्पैसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं लेकिन वीड नोकिया 2.2 को हमडी गलोबल यानि की जिसे नोकिया का नोकिया ने प्रचेश कर रहा है तो उन्होंने नोकिया 2.2 आज हाली में लॉच कर दिया है तो अब मैं बताता हूँ आपको की इसमें क्या क्या स्पैसिफिकेशन है लेकिन इसका प्राइज भी जो है एक मेन है तो हम उसको वीडियो के एंड में डिस्कुस करेंगे तो इसमें 5.7 इच का डिस्प्ले दिया गया है जिसमें की वोटर ड्रोप नोच है और 19200 की अस्पेक्ट रेश्यों दी गई है और इसमें जो है एस हिलियो का एट वन्टी टू प्रसेसर लगाया गया है एक प्रसेसर और साथ ही इसमें 3000 mh की बैटरी दे गई है जिसे की Nokia कमिट करता है कि इसमें दो दिन का बैटरी बैकप या स्टेंड वाई मिलेगा और ये स्मार्टफोन जो है Android 9 Pie पे चलने वाला है और Nokia ने ये भी कमिट कर दिया है कि थोड़े टाइम के बाद इसमें Android Q की अपडेट मिन चालू हो जाएगी और साथ में Nokia के 9 और कुछ 6.2 के लिक होने के भी रेंडर है लेकिन अभी उनका कोई अपडेट आया नहीं है और Nokia 2.2 का लिए लॉंच जो है हो गया है तो इसका प्राइज जो है वो रखा गया है 2 GB और 16 GB वेरियंट के लिए वो है 6999 रपे और 3 GB 32 GB वेर तो लेकिन ऐसा भी कहा जा रहा है कि कुछ में बाद इसका प्राइज जो है वो बढ़कर 7600 नियानूर पे और 8600 नियानूर पे हो जाएगा दोनों वेरियर्स का तो वैसे तो यह बड़ी स्मार्टफॉन लग रहे हैं प्रोसेसर भी कुछ इतना प्रोसेसर में कुछ खास द गूगल डडिकेट असिस्टेंट बटन भी दिया गया है गूगल का असिस्टेंट बटन तो वह यह खास बात है इसकी तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही आप इस मुवाइल के बारे में देखिए गूगल सच किजिए और देखिए कि क्या आपके लिए बहतर है तो आज की वीडियों बस इतना ही थैंक्स फो वाचिंग